हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का nursing kit YouTube channel के ऊपर। और आज का अपना टॉपिक रहेगा यहाँ पर एपिडेमियोलॉजी। देखो, जो एपिडेमियोलॉजी होता है ये तीन वर्डों से मिलकर बनता है। एपी का मतलब होता है अमंग, डेमोस का मतलब होता है पीपल और लोगस का मतलब होता है स्टडी करना। तो अपन ये बोल सकते हैं कि एपिडेमियोलॉजी का मतलब होता है कि हेल्थ रिलेटेड जो भी स्टेटस है, जो भी इवेंट्स हैं पॉपुलेशन के अंदर होते हैं, और अगर अपन उनकी स्टडी करते हैं तो उसको क्या बोला जाता है, एपिडेमियोलॉजी कहा जाता है। Next one, John M Last 1998 में एपिडेमियोलॉजी के बारे में इन्होंने बताया था। नेक्स्ट एक टॉपिक आता है एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड। देखिएगा, ट्रायड का मतलब होता है कोई भी तीन कंपोनेंट। अब इस एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड के अंदर तीन कंपोनेंट आते हैं, एक होता है एजेंट, एक होता है होस्ट, एक होता है एनवायरनमेंट। नेक्स्ट वन, अब ये तीनों ही क्या होते हैं, कोई भी डिजीज कंडीशन को स्टार्ट करने के कारण होते हैं। मतलब एक फेवरेबल कंडीशन जैसे इनको मिलती है वहां पे क्या कर देंगे, डिजीज कोज कर देते हैं। एजेंट के अंदर कौन कौन से आते हैं, जैसे कि बायोलॉजिकल के अंदर वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, फंगाई हो गया। न्यूट्रिएंट एजेंट के अंदर कौन से आते हैं, protein, fat, carbohydrate. Physical agent के अंदर हीट हो गया, कोल्ड हो गया, ह्यूमिडिटी हो गया। केमिकल एजेंट के अंदर मेटल, यूरिया, और सोशल एजेंट के अंदर स्मोकिंग हो गया, पावर्टी हो गया, ड्रग्स हो चुका है। वहीं पर बात करें होस्ट की, होस्ट कोई भी एक पर्सन होता है, फिर बोल सकते हैं जिसके अंदर जो बीमारी फैल रही है, मतलब वो रेस्पॉन्सिबल है उस बीमारी के कोजेशन के लिए। और इसके अंदर भी कई सारे फैक्टर होते हैं, जैसे कि होस्ट के अंदर होस्ट की एज है, सेक्स है, जेनेटिक फैक्टर है, उसका लाइफ स्टाइल है, use of alcohol, nutrition, exercise, और भी कई सारे फैक्टर्स यहाँ पर रेस्पॉन्सिबल होते हैं। नेक्स्ट वन, एनवायरनमेंट की बात करें, अपना जो एनवायरनमेंट है उसके अंदर एयर है, वाटर है, फूड है, हाउसिंग है, ये सब किसके अंदर आते हैं, एनवायरनमेंट के अंदर आते हैं। तो एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड का मतलब अगर एजेंट, होस्ट या एनवायरनमेंट तीनों में किसी भी तरीके से कोई भी फेवरेबल कंडीशन बनती है जो कि एक डिजीज को लीड कर सकती है, तो यहाँ पर बीमारी स्टार्ट हो जाएगी। नेक्स्ट वन, आगे अपन बात करेंगे पोर्टल ऑफ एंट्री की। पोर्टल ऑफ एंट्री का मतलब कोई भी पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर मतलब इन्फेक्शन उसके अंदर आ सकता है। पोर्टल एक रास्ता मिल, पोर्टल का मतलब क्या है, एक रास्ता मिल रहा है उस पर्सन की बॉडी के अंदर एंटर करने का। जैसे कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट हो गया, अपनी स्किन कहीं से ब्रेक हो जाती है, अपना जेनाइटो यूरिनरी ट्रैक्ट हो गया, जीआईटी हो गया, ये अलग-अलग वे हैं जिससे कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो अपनी बॉडी में एंटर करता है और इन्फेक्शन फैला देता है। पोर्टल ऑफ एग्जिट मतलब अपनी बॉडी को छोड़ करके चला जाता है। तो पोर्टल ऑफ एग्जिट का मतलब होता है कोई भी पैथोजन है जो अपनी बॉडी को छोड़ करके बाहर निकलेगा, जैसे कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से निकलेगा, ड्रॉपलेट हो गए, फीकल मैटर हो गया, यूरिन हो गया, ब्लड हो चुका है।
नेक्स्ट वन, एक इंपॉर्टेंट चीज आती है आइसबर्ग फिनोमिना। देखिएगा आइसबर्ग फिनोमिना का मतलब एक डिजीज के लिए कॉन्सेप्ट दिया गया था और इसमें जो डिजीज है उसकी तुलना की गई थी किससे, आइस से की गई थी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा एक टब था, टब के अंदर पानी भर दिया गया, वहां पे एक बर्फ का टुकड़ा डाल दिया गया, बर्फ का कुछ टुकड़ा बाहर फ्लोट कर रहा था, कुछ अंदर डूब रहा था। जो बाहर जो दिख रहा था उसको फ्लोटिंग टिप बोलते हैं। फ्लोटिंग टिप किसको डिनोट करता है, सिम्टोमेटिक सिम्टम्स को, नोटिफाइड मतलब जिसके अंदर फैमिली या डॉक्टर्स को चेकआउट करेगा, जो ऐसे पेशेंट जिनमें बीमारी का डायग्नोसिस हो चुका है, केस या क्लिनिकल या सिम्टम्स के बारे में। और मोस्ट ऑफ जो फ्लोटिंग टिप है वो डिनोट करता है डेवलप्ड कंट्री को, ठीक है। वहीं पर सबमर्ज पोर्शन है, ये किसको डिनोट करता है, अनडायग्नोज, जो केस हिडन है, कैरियर है, जो दिखाई नहीं देते हैं। और स्पेशल इनके बारे में कौन बताता है, एपिडेमियोलॉजिस्ट बताता है। ये किसके अंदर देखने को मिलता है, डेवलपिंग कंट्रीज में देखने को मिलता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे आइसबर्ग फिनोमिना है, किस किस बीमारी के ऊपर अप्लाई नहीं होता है, तो ये मीजल्स के ऊपर, रुबेला के ऊपर, रेबीज के ऊपर और टेटनस के ऊपर अप्लाई नहीं होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंसिडेंस की। इंसिडेंस का मतलब होता है कोई भी एक स्पेसिफिक पीरियड के एक डिफाइंड जो पॉपुलेशन होती है वहां पर जो नए केस जो आते हैं उनको अपन इंसिडेंस बोलते हैं। तो नए केस और अपन पॉपुलेशन एट रिस्क और मल्टीप्लाई कर देते हैं हंड्रेड से, तो अपने पास इंसिडेंस निकल करके आ जाती है। वहीं पे प्रिविलेंस की बात करें, प्रिविलेंस का मतलब होता है जो केस ऑलरेडी एक पॉपुलेशन के अंदर एग्जिस्ट कर रहे हैं उनको अपन काउंट करते हैं तो उनको बोला जाता है प्रिविलेंस। नेक्स्ट बात करते हैं एपिडेमियोलॉजी के लिए कौन-कौन से टूल काम आते हैं। पहला टूल होता है रेट। रेट का मतलब होता है पॉपुलेशन के अंदर जो भी इवेंट्स चल रहे हैं, जैसे कि बर्थ, डेथ, एक टाइम पीरियड के अंदर। रेशियो का मतलब कोई भी दो रैंडम क्वांटिटी के बीच में अपन रिलेशन चेक करते हैं, जैसे कि sex ratio, child women ratio. एक होता है परपोर्शन। परपोर्शन में एक न्यूमरेटर होता है, वो पार्ट होता है किसका, डिनोमिनेटर का। आपने देखा होगा अंश और हर वाली बात, उसको अपन मल्टीप्लाई कर देते हैं सौ से, तो अपने पास क्या निकल करके आ जाती है, परसेंटेज निकल करके आ जाती है, जैसे कि केस फर्टिलिटी रेट जिसको सी एफ आर बोलते हैं। नेक्स्ट कुछ टर्म्स होते हैं जैसे कि इरेडिकेशन। इरेडिकेशन का मतलब होता है कोई भी बीमारी है उसको जड़ से हटा देना, जैसे कि स्मॉल पॉक्स जिसको खत्म कर दिया गया है। एलिमिनेशन मतलब उस बीमारी के पेशेंट प्रेजेंट नहीं है बट उसका एजेंट अभी भी प्रेजेंट है, एलिमिनेशन बोलते हैं उसको, एलिमिनेशन, जिसके अंदर पोलियो इसका एग्जाम्पल है। एंडेमिक का मतलब एक ऐसी बीमारी जो एक फिक्स ज्योग्राफिकल एरिया के अंदर देखने को मिलती है और हर वक्त उस एरिया में पाई जाती है, उसको एंडेमिक कहा जाता है, जैसे कि गोइटर हो गया जो हिमालय के एरिया के अंदर देखने को मिलता है। नेक्स्ट एपिडेमिक का मतलब एक ऐसी बीमारी जो कहाँ पर अपने सराउंडिंग ज्योग्राफिकल एरिया के अंदर पाई जाती है, जैसे कि कोलेरा, प्लेग, ये एक कम्युनिटी से दूसरी कम्युनिटी में फैलती रहती है। पेंडेमिक का मतलब एक ऐसी बीमारी जो ऑल ओवर वर्ल्ड के अंदर फैल चुकी है, जैसे कि कोविड नाइन्टीन आया था, ये वर्ल्ड वाइड बीमारी होती है। नेक्स्ट एक वर्ड आता है स्पोरोडाइक। स्पोरोडाइक का मतलब क्या है, एक इसके रिलेटेड केस होता है, कोई भी डिजीज जो प्रेजेंट है। नेक्स्ट वन एक इरेगुलर पीरियड के अंदर जो हिडन चीजें होती हैं। नेक्स्ट इसका एक एग्जाम्पल हो गया पोलियो। तो आज की इस वीडियो में अपन ने यहाँ पर पढ़ा है एपिडेमियोलॉजी के बारे में, इसके अलावा आइसबर्ग फिनोमिना के बारे में और कई सारी ऐसी टर्मिनोलॉजी जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.